तो बंजार हादसे के बाद दुरखटना से सबग लेते हुए जा प्रशासर ने बसों पर अपनी सक्ती शुरू कर दी है वहीं लोगों को भी इस कारण अब परिशानियों का सामना करना पर रहा है बसों में हो रही सक्ती के बाद अब लोगों ने सडक पर उतर कर चुक्का जाम करना शुरू कर दिया है कुल्लू में बुंतर से लेकर व्याश्को माता मंदिर का 50 किलोमीटर लंबा जाम लगा हुआ है लंबा जाम लगने के चलते घर जाने के ले लोगों को भारी परिशानियों का सामना भी करना पर रहा है वे मामले के गंभीता को देखते हुए पुलिस अधिक्षक कुल्णू शालिमी अगदी होती कि आने के बाद की मामला शान्त हुआ और लोगों ने सडक से जाम हटाया और ट्राफिक को खोल दिया गया आपको बता दे बस ना मिलने से लोग चक्का जाम करने में जुट गए हैं क्योंकि बंजवार हद्से के बाद पिश्वासन भी अलर्ट हो चला है और ऐसे में अब लोगों को बस में बैटने के लिए जगे तक नहीं मिल पा रही है लोगों ने चक्का जाम किया और अपनी समस्याओं को रखा बंजवार हद्से के बाद पिश्वासन भी अलर्ट होता दिखाई गे रहा है और ऐसे में यात्रों के लिए बसों में बैटने के लिए सीट भी नहीं मिल पा रही है